हाई चैटिवान जेको साथियो आज का टोपिक Thatукah सुनल पर देख रहे हैं रूप चंदा मचली। मैं चन्दा मचली का कलचर कैसे करें किस-किस मचली के साथ में कलचर करें और रूप चंदा मचली का ग्रोथ क्या है कितना quantity में रूप चंदा मचली का सीड अश्टॉक करें तो आएए मैं विस्तार से मुद्दे पे आता हूं तो देखिए एक भीगा का तलाव अधी है आप अधी पंगास्यस का कल्चर करते हैं जासर मचली का अधी आप कल्चर करते हैं एक भीगा का तलाव में तो आपको मैं कहता हूं कि पान सव चार सव से पान सव मचलियां आप रूप चंदा को कल्चर कर सकते हैं एक से डड़ भीगा का तलाव में और उसमें आपको एक हजार आएम सी मचली भी पल सकती है उसमें आपको चाहिए गलास कार्प, कॉमन कार्प, कतला, बिगेड, नैनी इस पांच म मचली के साथ आप रूप चंदा का कल्चर कर सकते हैं, मैं हैंडेट 10% कहूंगा कि कोई नुकसान नहीं होगा, बस सरते आप एक सिस्टम के थू करेंगे तो आप मनमानी तरीका से जो साइज का मन होगा, जो साइज का सीड मिक्स डाल देंगे, तो आपको नुकसान हो सकता ह है, उसमें मेरी कोई गलती नहीं है, तो आपको नुकसान नहीं होगा, 110% गरांटी के साथ कहूंगा, कि रूप चंदा मचली ग्रोथ करेगी, और IMC के साथ में बहुत माज़ेस से ग्रोथ करेगी, ना IMC को कोई डिश्टर्व होगा, और ना पंगासियस को कोई डिश्टर् होगा, तो उसके लिए करना क्या होगा, आपको कि पंगासियस आपको एक डिश्टर्व डिश्टर्व में दी 10-15,000 बच्चा है, तो आप उसमें 2000 IMC के कल्चर करें, जिसमें 500 बच्चा, 400 बच्चा आप रूप चंदा का छोड़ें, और आपको ध्यान रखना होगा कि IMC डास vrij कं साओ ग्राम का भी तब आपको रूप चंदा का सीड छोड़नाँ कर आप 172 त Đây इसमीं आ उसमें होगा है if तो रूप चंदा के जाता तो रूप कि चंदा का बच्चा छोड़नाए, और रूप चंदा का बच्चा आपको 20 ग्राम होना चाहिए, कि उसका ग्रोथ आपको बहुत चोटा हो चाहिए रुप चंदा का और येलिंग होना चाहिए आइम सी जिसमें आपको केजी निखसेगा उसमें रूप चंदा भी आपका 849 सू ग्राम का निखसेगा एस योड मैं 110 परसंट करता हूं मैं खुद कल्चर भी कर रहा हूं इसमें आपको मैं यह मैं लाइब दिखाता हूं इसमें ग्लास कर्प है कॉमन कर्प है कतला है अमूल कर्प है बीगेड़ भी है और उसके साथ रूपचन्दा का कल्चर में ने कर रहा हूं आपको मैं दिखाता हूं कि मेरे साथ मेन रूपचन्दा 200-200 ग्राम का भी हो गया है अब कतला 200-200 ग्राम है कटला कि गलास कर्प हम आएमसी ज्यादा नहीं डाल पाए थे लेकिन मेरा 50-300 से पलस सबसे बड़ा मुद्दा आपको मैं बताने जा रहा हूं जो कोई यूटूबर नहीं बताएगा आपको स करते हैं लोग हैं दुसरे का वीडियो सर्च करते हैं आपस लाइब आ जाते हैं क्योंकि कभी कफी कसmusic के नहीं मछली की कोई अनुप के नहीं कहें से ठेनिंग का नहीं उन्होंने बस शिर्फ यूटूब बनाना है विद्धा यूटूब बनाना भीूज बनाना यूटूब के जरीए कुछ अच्छा करना लेकिन मेरा मुद्दा भाई नहीं है मेरा मुद्दा है कि आप फार्मर सफल हो ताकि जिस तरीका से मैंने चार-पांच साल गवाय हैं दोस्तों का पैसा बरवाद किये हैं दोस्तों का भरोसा पर खड़ा नहीं उतरे हैं काफी नुक्सान होने के बाद भी मैं आ रहा हुआ हूं इस फार्मिंग में तो और नुक्सान आपको ना जहलना परे इसलिए आपका भाई आपके साथ वीडिय से आप जो भ्यूज जाते हैं उस भ्यूज से मेरा चैनल मुनिटाइज हा जाएगा तो हमें भी अच्छा लगेगा और इसी तरीका से टोपिक में नहीं नहीं लाता रहूंगा तो रूप चंदा मचली क्या खाती है क्या खासियत है मिक्स काल्टर करने में क्या-क्या वेने टाइब के बहुत सारा कियों होता है जब आप नेटिंग कीजिएगा जब जाल चलाइएगा तो जाल में बहुत मात्रा में मच्छड के जैसा आ जाता है तो आपको पहला बात की तवाय से गाई हो जाएगा रफुचे करो कर देगा तो सारे को चून-चून के खा जाता है पानी के अंदर उसको रूप चंदक को बेस्ट भोजन माना जाता है वो लाइब जीवानू खा जाएगा उसके अलावा जितने भी नवा कहार पानी में जो होते हैं जो उपर नीचे जो कीडा में कोड़ा करते रहते हैं वह आपको नहीं दिखेंगे जब और नहीं दिखें जब पैदा होता है वह बैक्टिरिया आपका तालाव में नहीं होगा तो आपका तालाव में स्योर है कि जब फंगस नहीं आएगा इंफ्यक्शन नहीं आएगा तो ग्रोथ मचली का जादे करेगा आज दूसरी बात जब वह सब मच्छड पानी के अंदर तयार होते हैं तो पानी में से बिजयोल ओक्सीजन को शशन करते हैं और नहीं होगा तो पानी में बिजयोल ओक्सीजन के मातरा भी बणकरार रहेगा तंदृस्त रहेगा तो मचली हमारी तंदूस्त रहेगा रूपचंदा का तो पहला फैदा आपको छिक घ्ञांस आपको लॉःवे दिखाता हूं मैं अपकर गशंप ग्हा रही है या नहीं Could जान गराय साथ है यह ऎ अड़ता है कोई इसे वह इस नहीं को लहाइं है कि रूपचंदा सिर्फ फीड खाती है रूपचंदा हमारी मचली को पूछ का खा जाएगी वह सब बेकार की बात जो देख रहें चलिए आपको मैं लाइव दिखाता हूँ कि रूपचंदा मचली की तरीकार से घास भी खाती है यह आपको मैं बीडियो को दिखाते हूं दखिए जो घास कर्द के लिए जो दखिए कितना करा घास डाला है जो मचली रेड कार के जो बुच्छी मार के घीच दिख रहा है तिर दीख रहा है आपको तिनका के निप पीछे ग्रीन रेड की जाचा रेड मचली और रूपचंदा मचली तो आप श्योंगर रहे हैं कि रूपचंदा मचली भी घास खाती है तो और इससे बेतर क्या होगा वाइए आपको फिट नहीं रहेगा तो घास भी और आपको मैं चली चली मैं दिखाता हो रूप चंदा आपको दिखा दिए कि रूप चंदा गहां सखाती है और बेनेफिट तो यह भी है कि अधी रूप चंदा का कल्चर करेंगे तो आपको मचली का जो भी मतलब अधी किसी परकार साथी मचली मर गया तलाव से आप नहीं निकाल पा रहे हैं तो जो तलाव में जो गैंदगी होता है वह भी नहीं होगा वह मचली को हाजम कर जाएगा आपको मतलब इंफेक्शन मचली को तलाव में इंफेक्शन होने का खत्रा खत्म हो जाएगा ऐसी परजाती का मचली है तो मैं तो सजयसन दूगा कि रूप चंदा का कल्चर मिक्स कल्चर के साथ ने थोड़ा थोड़ा करें कोई दिक्कत नहीं है कोई किंटु-प्रंतु न रखें को कि यह हो जाएगा और मांस को चाहिए तो पिर कहीं को दूसरे मचली को पर हावी हो जाएगा इसके लिए आप सब गुझारिस है कि रूप चंदा मिक्स कल्चर के साथ में करें बेहीचक करें अब सभी भाई से निवेदन हैं इतना देर हमारे सब्सक्राइब कर दें विगास कुमार आपके साथ हमेशा सेवा में समर्पित है आपका भाई जय हिंद जय भारत